दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एल्काइनों के बारे में। एल्काइनों में कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच में एक त्रिक बंध, ट्रिपल बॉन्ड अवश्य पाया जाता है। एल्काइंस की श्रेणी के सभी सदस्य असंतृप्त Hydrocarbons हैं, क्योंकि द्विबंध और त्रिबंध वाले जो यौगिक होते हैं वो असंतृप्त Hydrocarbons होते हैं। तो एल्काइन श्रेणी के सभी सदस्य असंतृप्त हाइड्रोकार्बन हैं। दोस्तों, जो कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड लगा हुआ होता है, इसमें दो पाई एक सिग्मा बंध पाया जाता है। कहने का मतलब है कार्बन कार्बन के बीच में जो ट्रिपल बॉन्ड लगा है, जहां पर भी ट्रिपल बॉन्ड लगा होगा उस एक ट्रिपल बंध में दो पाई बंध और एक सिग्मा बंध पाया जाता है। और त्रिक बंध से जुड़े कार्बन, ट्रिपल बॉन्ड कार्बन से जो जुड़े हुए होते हैं कार्बन, इनका संकरण जो है ये कार्बन परमाणु sp संकरण में होते हैं। आपको दोस्तों संकरण के बारे में हम अगले नेक्स्ट डे में पढ़ाएंगे, हो सकता है कल भी हम आपको हाइब्रिडाइजेशन के बारे में पढ़ाएं। तो यहाँ पर alkynes जो ट्रिपल बंध पाया जाता है, एसीटिलीनिक बंध भी कहा जाता है। जो ट्रिपल बॉन्ड जो एल्काइनों में पाया जाता है, इस त्रिक बंध को एसीटिलीनिक बंध भी कहा जाता है। तो दोस्तों आइए देखते हैं। तो दोस्तों alkynes, alkyne श्रेणी का सामान्य सूत्र C N H two N minus two होता है। आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो स्मॉल एन है ये कार्बन परमाणुओं की संख्या है। तो दोस्तों एल्काइन श्रेणी का प्रथम सदस्य एसीटलीन होता है। तो इसमें एल्काइन श्रेणी में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच में एक त्रिक बंध अवश्य पाया जाता है। कहने का मतलब है कार्बन कार्बन के बीच में एक त्रिक बंध अगर उपस्थित है तो यह कंपाउंड हमारा एल्काइन श्रेणी का सदस्य होगा और इस ट्रिपल बॉन्ड को एसीटिलीनिक बंध या एसीटिलीनिक बॉन्ड भी कहा जाता है। जैसा कि ये कार्बन परमाणु और ये कार्बन परमाणु ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, तो ये दोनों कार्बन परमाणुओं का संकरण जो है sp संकरण होगा। कहने का मतलब है ये दोनों परमाणु sp संकरण में होंगे। संकरण के बारे में हो सकता है कल आप लोगों को हम वीडियो के माध्यम से पढ़ाएं या बताएं जो भी है। तो ये और जहाँ पर भी ट्रिपल बॉन्ड होता है वहाँ पर दो पाई बंध और एक सिग्मा बंध पाया जाता है। तो दोस्तों और जो है एसीटल, एसीटलीन जो होता है ये C triple bond C single bond H single bond H acetylene acetylene एसीटलीन, इसको एथाइन भी कहते हैं। ये जो है आईयूपीएसी सिस्टम में नाम है एसीटलीन का। तो ये जो है आईयूपीएसी सिस्टम में जब नामनक्लेचर हम पढ़ाएंगे आप लोगों को तो सब बताएंगे। तो ये पहला सदस्य है। तो ये जो है लीनियर में होता है, इसकी संरचना जो है लीनियर होती है, रेखी। तो दोस्तों आज बस इतना ही। तो आप लोग वीडियो को Like करिए और चैनल को subscribe करिए। धन्यवाद।